हेलो फ्रेंड्स मैं पंका चोरोसी और आप देख रहे हैं PK Tech वीडियो दोस्तो आज इस वीडियो में हम सब थमनेल बनाना जानेंगे दोस्तो यूटुब पे जितने सारे वीडियो रहते हैं उसका एक थमनेल बना रहता है वो तो थमनेल कैसे बनाए एट्रेक्टिव थमनेल क जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ जैसे ये थमनेल है एक दूसरा थमनेल है ये मनुजदे का थमनेल है ऐसे आप यूटूब पे अपना थमनेल कैसे बना पाएंगे उसके लिए कौन सब्सक्राइब करें तो वो इस वीडियो में आप बने रही है मैं पूरा बताऊंगा क कि उसके लिए क्या क्या जरूरत है तो दोस्तों उसके लिए सबसे पहले आपको एक सफ्ट्वेर की जरूरत पढ़ेगी जिसका नाम है कैनवा मैं आज इस वीडियो में कैनवा जो सफ्ट्वेर है उसके थमनेल बनाना सिखाऊंगा तो चलिए आप अपने ब्राउजर पे जाएंगे और वहां पर लिखेंगे कैनवा डाउनलोड तो यहां पर आएंगे और यहां पर क्लिक करेंगे तो आपको एक लिंक मिलेगा यह विंडो के लिए कैनवा डाउनलोड करें इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो कैनवा का सफ्ट्वेर है वो डाउनलोड हो जाएगा त तो इसलिए मैं डाउनलोड नहीं कर रहा हूं तो आप यहां प्याएंगे यह Canva में सफ्ट्वेयर अपना ओपन कर रहा हूं और आपको आगे की प्रोसेस बताता हूं कि कैसे आप अपना एक सांदार थमनेल बना पाएंगे जैसे कि बड़े-बड़े यूट्वर बनाते हैं तो जैसे आप Canva अप्लिकेशन को ओपन करेंगे तो ऐसा एक इंटरफेस आएगा आपके सामने अगर ऐसा नहीं आता है तो आपके सामने ऐसा सो होगा तो आप यूटूब के लिए अगर थमनेल बनाना चाह रहे हैं तो यहां पर क्रियेट डिजाइन पर क्लिक करेंगे क्रियेट डिजाइन पर क्लिक करने के बाद यहां से बहुत सारे सोसल मीडिया का नाम लिखा हुगा है कि किसके लिए क्या आप बनाना चाह रहे हैं तो आप यूटूब थमनेल बनाना चाह रहे हैं तो इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक प्लेन पेज ओपन होगा जिससे आप थमनेल बनाएंगे और उसका साइज होगा यहाँ पे साइज आप जैसे डाउनलोड करेंगे बाद में तो यहाँ पे दिखाएगा क्योंकि यह यूटूब कहीं थमनेल के लिए एक साइज फिक्स होता है सबका पहले से बहुत सारे प्री थमनेल दिया हुआ है यह आप बना लें तो इसके लिए मैं चाहरा हूँ आपको दिखा दू कि आज कैसे थमनेल बनाएंगे तो मैं आपको पहले सिखा देता हूँ कि आप सेम ऐसा थमनेल कैसे बनाएं जैसे यहाँ पे आप थमनेल हैं तीन-चार थमनेल दे दिये ऐसा आप लिखेंगे और सेम आप आज thumbnail बनाना बताऊंगा इसको minimize करता हूं और application को open करता हूं तो यहां पर दोस्तो background रखेंगे background का color ऐसा रखें कि ताकि जो आप front में लिखें जो highlighted दिस्सों हो इसलिए background का जो भी color है वो gradient में ग्रेडियंट मतलब जैसे कोई color रहता है आप internet पर search करेंगे यहां पर gradient color gradient color जैसे color set करेंगे यहां पर देख पा रहे हैं कि जैसे इसमें blue है और green है ऐसा रहता है पता है एक simple color ऐसा होता है कि blue blue gradient畫 pool my life the connect so оста यहां पर्ट जैसे क्लिक करेंगे और pardon क्लिक करने के बाद यहां पर्रेडियंट creator सब दिखा रहा है। यह हो गया यह हो गया ऐसे कितना अच्छा डिख़imy भेड्राओं में कि दर करख से ताकि इस पर जितने भी आप फोन्त लिखेंगे तो वो आपको अच्छे से दिखाई देगा तो आप माले जी ऐसा रखना चाहा रहे हैं तो यह समय सेलेक्ट कर लिया सेलेक्ट करने के बाद आप देखते हैं उस इमेज में क्या है आप देखते हैं यह बहुत सारे यूटुबर को देखे होंगे इसा पर कट जैसा एक बनाते हैं साइड में उसके बाद से अपना उपरिमेज रखंंगे तो इस्वें बनाता हूँ कैसे अप बनाएंगे वजसे इमेज को वैसे मेज को दोस्तों यहां पर इंटरनेट पर जाएंगे तो उसको भोलते हैं टॉर्ण पर इमेज तो जैसे यहाँ पर click की है, click करने के बाद आपको यहाँ पर image पर जाएंगे, तो बहुत सारे paper से जाएंगे आप download कर ले, मैं पहले से download करके रखा हूँ, तो इसको cancel करता हूँ, अब पहले से download करके, upload करके canva में रखा हूँ, अप्लोड करना है कैसे? अप्लोड करेंगे आप कैनवा अप्लिकेशन में तो यहां पर अप्लोड का ओप्सन आ रहा है यहां पर जैसे जाएंगे और जो फाइल आपको अप्लोड करना है वहां से सेलेक्ट करके आप अप्लोड कर सकते हैं तो मैं पहले से अप्लोड करके रखा हूं तो यह अब मैं स यहांँ चाहरा हूं तो इस साइड में रखें गे और इसको बड़े में कर लेता हूं ठीक है यहां तक तो होगया अब इसमें चाहरा है कि आपकी इसक하는데 थोड़ा सा देता है तो इस यहां पर कि drop पे जैसे क्लिक कें तो थोड़ा सा हलका सा यहां पर shadow आपको दीखने लगा drop पे click करके उसके बाइसे जैसे click करेंगे तो हलका सही में छोटा हो जागा तो इसको आप बड़े में कर लें बड़े में करके उसको adjust कर लें ठीक है अब दिख्या आप यहां से color उसका change करना चाहते हैं कि side का color change करना तो यहां से आप color भी side का change कर सकते हैं यहां पर आप side देख पारे है side आगया अब आप चाह रहे हैं कि इस पर image अपना लगाना तो image मैं पहले से upload करके रखा हूं मैं आता हूं नीचे और अपना जो भी image upload करना है वो search करके उसको upload करते हैं मुझे यह image upload करना है तो मैं यहां पर आऊंगा और यहां पर image upload कर दिया image upload करने के बाद आप चाहरे हैं कि इसको इधर से करने तो फ्लिप कर दे तो फ्लिप भी हो जाएगा यहां पर ऐसा कर ले ऐसा कर ले से थोड़ा सा हलका सा लग रहा कि टेड़ा है इस पर आके आप अपना सीधा कर ले सीधा करने के बाद यहां पर आके ऐसा कर ले थोड़ा सा बड़ा हाल है इसको अब इसमें चाहते हैं कि सैडो हलका सा रखे तो इस पर image पर क्लिक करके यहां पर आए आप जैसे क्लिक करेंगे आप जाते हैं कि पीछे रहे तो आप यहां से आके एंगल उसका सेलेक्ट कर सकते हैं कि कहां रहे यहां पे आप सेडो सेट कर सकते हैं और कितना विजीवल रहे वह यहां पे आप डार्क और कम कर सकते हैं मैं इतना रखता हूं ठीक है अब आते हैं इसके आगे क्या है यह आप चाहता है कि यूटूब का जैसे यह यहाँ पर लगा है ऐसा लगा ना तो यहाँ पर आएं आप इसको हलका सा मैं बड़ा कर लेता हूँ उसके बाद से आएंगे यहाँ पर एलिमेंट में और यहाँ पर सर्च करेंगे यहां पर इसका कलर आपचेंज करना चाहते हैं तो इसपे कलीक करें और यहां पर कलर आप चेंज कर लेंए इसको छोटा करें चोटा करके यहां पर आप लगा सकते हैं को कॉपी करें दो लगाना है तो पेस्ट करें फिर से और एक यहां लगा जाए ठीक है अब इसके नीचे यूटूब का लोगो चाहते हैं तो इसी पर करेंगे जितने भी आपको लोगो चाहिए वह यहां से मिल जाएगा आप यहां से यूटूब सर्च करेंगे यहां पर आएंगे और बहुत सारे देखेंगे यहां पर सी ओल पर क्लिक करके बहुत सारे यूटूब के यहां पर लोगो पड़े हैं तो यहां पर क्लिक करेंगे जैसे यह लगाना चाहरा है तो इस पर क्लिक करके और यहां से छोटा कर लिए और इस पर और छोटा कर लेते हैं तो देखिए यह सा हो गया अब आप चाहरा हैं दोस्तों कि यह सब थमनेल मेरा भी बन जाए तो वैसा करना है तो यहां पर आएंगे और एलिमेंट पर क्लिक करेंगे लिमेंट पर क्लिक करने के बाद नीची आएए और फ्रेम पर C All करें ఔसो ओल करने पर यहां पर जो आप स्लेट करेंगे वह एक फ्रेम आ जाएगा जैसे यह सिलेक्ट कर लेता हूं मैं और हलका सा छोटा कर लेते हैं तीन फ्रेम चाहिए तो कंट्रोल सी करेंगे कंट्रोल भी भी तीनों यहां पर लगा देते हैं ठीक है थोड़ा सा इसको टिल्ड कर ले ताकि देखने में अच्छा लगे ऐसे कर लिए इसको इधर कर लेते हैं और इसको राइट सैड घुमा देते हैं अब इसमें आपका पास जितने भी थमनेल हैं जैसे मेरे पास पहले से पुराने दो तीन चार थमनेल हैं वह लगाना चाहरा हैं तो यहां पर आएंगे अपलोड पर पर पहले से आप थमनेल लगा के रखें मतलब अपलोड करके रखाऊं मैं तो मैं यह तीनों थमनेल लगान चाह रहा हूं तो इस पे क्लिक करेंगे इस पे क्लिक करके इसको पकड़ के जिस पे आप रखना चाह रहे हैं फ़र्स्ट वाले पे तो फ़र्स्ट वाले पे क्लिक कर दें सेकेंड फे क्लिक करें और इसको पकड़ें और इसको रखना चाहरें थाड पर तो थाड फे रख दें इसको प्लिक करें यहां पर बीच वाला में रख दें तो ऐसा आप इसको बना सकते हैं अलका सा और बढ़ा लेते हैं इसको ठीक है और इस पर पीन लगाना चाहरे हैं आप कि इस पर पीन से इसको set कर दें उपर से जैसे पता चले कि पिंक से टंगा हुआ है तो इसके लिए आप एलिमेंट पर आए और यहां पर पीन क्लिक करें पीन टाइप करेंगे तो बहुत सारे आपको पीन दिखेंगे यहां से जो आपको पीन लगाना है वो पीन सेलेक्ट करें से और नीचे पीन जाते हैं और अच्छा कोई पीन मिलता है तो इसको select करते हैं तो दोस्तों मैं इस वाले पीन के यूज़ करना चाहता हूं तो इसको select करेंगे तो यह पीन यहां पर आ जाएगा यहां पर आने के बाद य इस पे आए और इसको एक बर और लेकर इस पे लगा देते हैं अब इसको background में ले जाना ओधे यह पर एसा ही सबola कर ले तो सबको तीनों एक पर सेलेक्ट करें हलका सा उपर कर सकते हैं तीनों को ऐसा सेलेक्ट करें और तीनों एक साथ उपर चला जाएगा next step आते हैं आप ऐसा बनाना चाहरे हैं आप तो उसके लिए क्या करेंगे तो इस पर आप canva सब्ट्वेर पर जाएं यहां element पर Click करें element में क्लिक करने के बाद करेंगे see all पर click करने के बाद आप देखवाने हैं यहां पर बहुत सारे steps दिये हुँ तो इसमें आप जो सेलेक्ट करना चाहते हैं तो यहां पर सेलेक्ट करने के बाद इसको एकस्पांड करें थोला सा ठीक है इसके बाद से इसको हलका सा उपर ले चलते हैं फिर आगे देखते हैं क्या है उसके बाद से ऐसा आप लाना चाहरे हैं तो इसके लिए क्या करना पड तो बहुत सारे arrow दीखेंगे यहां तो आप को select कर ले कि कौन सा आपको चाहिए मैं यह arrow select करता हूँ select करके इसको हलका से छोटा करें छोटा करने के बाद आप इसको adjust कर ले यहां पर इसका copy करें Ctrl C ये Ctrl V करके इसको एक और इधर लाना है इसका color change कर लेता हूँ यहां से select करें अब next देखते हैं क्या है यहां पर एक red color का पट्टी बना हुआ है थामनेल के यहां पर आपको red color के लाने के लिए अब एलिमेंट पर जाएंगे एलिमेंट पर जाने के बाद सी ओल पर क्लिक करें सी ओल पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर यह सेप को रेक्टेंगल सेप को आप सेलेक्ट करें उसके बाद से इसको थोड़ा सा यह करें और इस लाइन को पुरा खीश दें इसको रेट चाहिए आपको तो रेड कलर यहाँ से आके चेंज कर सकते हैं आप देख पा रहा है कि यह इधर हमारा फोटो के वह अब पीछे दिखने लगा थोड़ा सा हलका सा फोटो को और बढ़ा कर लेते हैं और इस थामनेल को और उपर कर लेते हैं ठीक है अब यह अच्छा दिखेगा फिर नेक्स अश्टे पाते हैं यह ऐसा आपको लाने करें तो इसके लिए आपको इंटरनेट पे सर्च करेंगे इस्क्रेचेवल इमेज तो उससे आपका इंटरनेट पे बहुत सारी इमेज है वैसे ही टाइप कर दिखेगा तो आप वहां से डाउनलोड करके अप फिर से कप्राना अपनी अप्लिकेशन में डाउनलोड करें उसके बाशे इसको यहाँ पर जैसे सेट है वैसे सेट करें इस को मैं कम कर लेता हूं चिक है इसका एक और Ctrl C करते हैं Ctrl V करते हैं इस से एक और इसको Flip कर लेते हैं एक Vertical और इसको original type में भी कर लेते हैं चिक है इसको हलका सा और बड़ा करके अग्जेस्ट कर लेता है इसको थोड़ा सा और यह चाहिए और अब तीनों को स्लेक्ट करना चाहते हैं तो यहां पर तीनों आये एक पर स्लेक्ट करके हलका सा इधर खिचलें ताकि वराबर हो जाए ठीक है अब इसके आगे बस आपको केवल लिखना है तो लिखने के लिए आप हिंदी में लिखना चाहते हैं तो अगर कीबूर में हिंदी टाइपिंग है तो की है तो यहां पर लिख सकते हैं नहीं है तो इसके लिए आप क्रोम ओपन करें और क्रोम पर जाए यहां पर लिखे हिंदी टाइपिंग हिंदी टाइपिंग यहा तो यहां पे सबसे फर्स्ट वाल लिंक्पे क्लिक करें और जो आप यहां पे English में लिखेंगे उसका Hindi टाइब करके यह देखा तो यहां पे आपको कहा लिखना है सिर्फ 2 मिनट में तो यहां पर आये आप लिखें सिर्फ 2 मिनट में एसपेस देंगे तो यह हिंदी में convert हो जाएगा इसके बाद इसको space दें और दो को no 2 देदें ठीक है अब इसको आप copy करें control c पूरे को control c करें और इधर आके आप canva सब्ट्वेयर में आए और यहां पर आपको type करना है तो इसके लिए type करने के text क्लिकरने यहांपे टेक्स्ट पर Qlik करें यहां पे आपको add heading क्लिक करना है और इसको पेस्ट कर देना जो आप लिखे ते पहले पेस्ट करने करने के बाद इसको आप छोटा कर ले चोटा करने के बाद इसको यहां ला दे है ठीक है अब इसका फॉन्ट अच्छा नहीं दिख रहा है तो इसके लिए फॉन्ट के लिए यहां पर क्लिक करेंगे उसको सेलेक्ट करके उसके बाद से आप आएंगे फॉन्ट में तो हिंदी कलिए यह अच्छा फॉन्ट है इस पर क्लिक करेंगे यह बोल्ड हो जाएगा बोल्ड होने के बाद थोड़ा सा यह और अच्छा दिखने लगए तो इस पर आके और थोड़ा बड़ा करना चाहते हैं तो आप यहां से आके बड़ा कर लिए और यह थोड़ा सा छोटा होगा ठीके नेक्स्ट आत थामनेल और यहां पर आपको लिखना है सब कैप्स लॉक में लिखेंगे इस पर लाएं और यहां पर कंट्रोल यह करें और थामनेल लिखने है इसको सेलेक्ट करें सेलेक्ट रने के बाद यहां पर बोल्ड नहीं है तो इसको बोल्ड कर ले उसका पास से इसके साइज को इ और इसके और थोड़ा सा साइज को बढ़ा लेते हैं और अगर यह नीचे ऐसा चला जाता तो आप इसको थोड़ा बढ़ा कर लेंगे तो यह नीचे जो जा रहा था एक्स्ट्रा वो अब नहीं जाएगा इधर से यहां से खेचके और इसको आप बीच मिला लेते हैं ठीक है इसका कलर वाइट रखना जा रहा है तो इस पर क्लिक करके और यहां से आप वाइट कर सकते हैं अब बच गए आपको इस पर लिखना इसके लिखने के लिए यहाँ पर कैसे बनाएं तो कैसे बनाने के लिए आपको हिंदी में लिखना है तो यहाँ पर आएं और कैसे बनाएं यहाँ पर लिखेंगे तो यह हिंदी में टाइप कर दिये यहाँ पर कंट्रोल सी करें और उस अपने सब्ट्रोयर पर चलें सब्ट्रोयर पर जाने के बाद इसको कंट्रोल सी करें और कंट्रोल वी करेंगे तो इसका कॉपी बन जाएगा कॉपी करके यहां पर लाएं और फिर से आप इस पर जाएं इसको कॉपी करें और यह सब्ट्रोयर पर जाके यहां इसको कंट्रोल यह करके यहां पेस्ट कर दें, पेस्ट करने के बाद इसको थोड़ा बढ़ा ले, साइज को, साइज बढ़ाने के बाद यहां पर आके, टेक्स्ट वाले को, इसको बीच में, सेंटर में कर दें, अगर और कुछ एड़ेस्ट करना चाहते हैं, तो आप यहां से आके कर सकते हैं, जो आपको थोड़ा सा लगे कि टेड़ा है, या अच्छा नहीं दिख रहा है, तो यहां से आप कर सकते हैं, इस पर इधर से कर देता है, तो इधर से मैं कर देता हूं, अगर इसको बढ़ा करन यह आपके thumbnail बनके तयार हो चुगा है दोस्ते हो अब इसको करना क्या है जब करना है करते हैं लेकिन मैं सजेस्ट करूंगा कि जेपीजी में करें जेपीजी में करने के बद यहां पे आपका रेजलेशन है 1280 x 720 पिक्सल में यह है इसके यूटूब के जो थमनेल का यह रेक्टेंगल सेफ है उसके लिए यह दिया गया है यहां पे आप क्वालिटी जैसा चाहते हैं कि कम करना तो यहां पे आप कम करके कर सकते हैं अगर चाहते हैं कि और अच्छा क्वालिटी में आए यहां पे क्लिक करके और 100% पे क्लिक करें और बढ़ा कर वहां से डाउनलूड कर सकते हैं इसका और अच्छा इससे डवल आपको ट्रिपल क्वालिटी में चाहिए तो यहां पर आके double triple लिखके यहां पर आप इसका quality ले सकते हैं तो केवल उसका resolution जो है वो बढ़ जाएगा बाकी image वो वही thumbnail पर लगेगा यहां पर आप download करें download करके download पर जैसे click करेंगे तो यह download करने का यह दिखा रहा है कि download हो रहा है download होने का बाद यहां पर रखना चाहते हैं जैसे यहां पर मैं रखना चाहता हूं तो यहां पर रखके अपना नाम दे दे जैसे यह रखता हूं मैं नाम और उसके बाद से यहां पर सेव कर देता हूँ सेव करने के बाद अगर ये चाहते हैं कि जो भी आपका ये प्रोजेक्ट बनाए है इसको सेव करना यहाँ पे आएंगे फाइल पे फाइल पे आने के बाद यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देंगे तो ये आपका पेज सेव हो जाएगा अब इसको करते हैं सल्व delivery को cancel और आते हैं कहां पर डाउनलोड किये हैं उस पर तो डाउनलोड करने के बात देखअ है यहां पर डानलोड करके रखाएं देक्सूरप पर तो यहाँ पर एक download hook आ गया है तो दोस्तों देखिए कितना अच्छा दिख रहा है इस तरह दोस्तों आप भी अपना thumbnail बना पाएंगे तो आशा करता हूँ कि यह आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा thumbnail सिख लिए होंगे पूरा कि कैसे बना पाएंगे तो यह अगर वीडियो अच्छा लगी हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बताएं कि thumbnail आपको कैसा लगा तो थैंक यू गाइस